Hello everybody, this is your educator Prachi Singh और आज मैं आई हूँ आपको सबसे बड़ी महामारी के बारे में बताने हैं So आपको पता है कि Black Death यानि की काली मौत सबसे बड़ी महामारी साबित हुई थी इसका एक और नाम है जिसे हम Vibonic Plague के नाम से जाने हैं So यह 14th century में स्टार्ट हुई थी और यह Flesh और Red से फैलती थी हंजी यह Flesh और Red से फैलती थी 14th century में यह स्टार्ट हुआ था और यह कहां पर स्टार्ट हुआ था? European countries में स्टार्ट हुआ था इसके symptoms क्या-क्या थे? बिटा headache और sneezing या फिर you can say lymph में swelling आ जाती थी जब किसी को भी Vibonic Plague होता था So at that time एक बहुत ही अच्छी सी चीज़ और मैं बताँगे आपको At that time PPA kit की discovery की गई थी यानि कि PPA kit को launch किया गया था अब PPA kit कैसा था? जैसा कि आप मेरे back में देख सकते हैं PPA kit की में same to same ऐसी थी हांजी चोच जैसी PPA kit थी ता कि किसी को भी किसी भी डॉक्टर को उस बिमारी का infection ना हुसे के patient के लिए इसी लिए ऐसी PPA kit भी design की गई थी So I hope you find this video very informative So stay tuned with us क्योंकि है YouTube festival तो ऐसी ही सारी आपके पास amazing सी videos आती रहेंगी Till then be safe, stay at your home, bye bye and have a good day